चलो बच्चों शुरू करते हैं। देखिए क्वेश्चन नंबर 13, 13वां क्वेश्चन शुरू करते हैं। 13वां क्वेश्चन क्या कह रहा है, find the zeroes quadratic polynomial and verify the relationship between the zeroes and the coefficients। ठीक है, हमें क्या करना है, quadratic polynomial जो दे रखी है 6x² - 3 - 7x का, हमें zeroes फाउंड आउट करने हैं। zeroes मतलब उसके शून्यांक हमें निकालने हैं। तो देखो zeroes निकालने के लिए हम इस तरीके के 2-3 क्वेश्चन पहले ही कर चुके हैं, कई क्वेश्चन कर लिए हमने अभी। और zeroes निकालने के लिए हमने क्या करना होता है, सबसे पहले आपको p of x जो भी हमारी इक्वेशन दे रखी है उसको नोट डाउन कर लेंगे। 6x² - 3 - 7x। देखो कभी कभी आगे पीछे दे देते हैं पद को, उससे कोई हमें डरना नहीं है, समझना है, इस चीज़ का ही ध्यान रखना है। जो स्टैंडर्ड फॉर्म होती है उसी के रूप में हम आपको इसको लिख लेंगे। 6x² - 7x, इसको बीच में ले आएंगे, 7x - 3 बराबर 0, इसको रख देंगे बराबर 0 के, तो क्या हो जाएगा हमारे पास, ये इक्वेशन क्रिएट हो जाएगी, एक हमारी इक्वेशन क्रिएट हो जाएगी। इस इक्वेशन से हमें क्या करना है, zeroes कैलकुलेट करने हैं। और जीरो ही नहीं, सिर्फ उनके साथ में हमें रिलेशन भी वेरीफाई करना है, उनके zeroes और कोफिशिएंट्स के साथ। ठीक है, तो कोफिशिएंट्स क्या होते हैं हमारे, ABC, ABC हमारे कोफिशिएंट होते हैं। उन कोफिशिएंटों का रिलेशन और हमारे zeroes का रिलेशन आपस में बराबर आना चाहिए, तो वो चेक करेंगे। देखो तो पहले हम zeroes कैलकुलेट करने के लिए क्या करेंगे, जल्दी बताओ। zeroes कैलकुलेट करने के लिए देखो हमें क्या करना होगा, ये हमारे पास a है, ये b है और ये c है। तो हमें क्या करना है, a और c का पहले मल्टीप्लाई करते हैं। क्या करते हैं, मल्टीप्लाई। तो 6 और 3, 6 3 18 हो गया, 6 गुणा 3 मतलब 18 हो गया, बराबर 18। अब 18 हो गया तो देखो 18 का क्या करेंगे आप, यानी कि 18, 18 का क्या करना है आपको, बीच वाली वैल्यू देखेंगे भाई, इसको देखेंगे 7, 7 का ऐसे गुणा या घटा, मतलब हमें ऐसा करना है कि जोड़ने या घटाने पे तो 7 मिले और हमारे मल्टीप्लिकेशन पे कितना मिले, 18 मिले। ऐसा कोई नंबर हमें सोचना है, ऐसे दो नंबर सोचिए जिनको जोड़ने घटाने पे 7 आए। ठीक है, अब जैसे 7 और 3 जोड़ने पे तो आएंगे हमारे 7, सॉरी 4 और 3, लेकिन 7 3 12, 12 होगा 18 नहीं होगा। तो ऐसा क्या सोचें बताओ, नंबर क्या आएगा, ऐसा नंबर क्या सोचें कि हमारे जोड़ने घटाने पे, जोड़ने और घटाने पे 7 आए और मल्टीप्लिकेशन पे कितना आए, 18। तो देखो 9 दूनी 18, कितना, 9 दूनी 18। अब 9 दूनी 18 और 9 में से 2 गए तो 7 बचेंगे, है ना, 9 में से 2 गए तो 7 बचेंगे। क्या हम ऐसा कर सकते हैं? देखो 6x² minus का 9x plus का x प्लस का 2x और माइनस का 3 कर सकते हैं, बिल्कुल कर सकते हैं हम इसको। तो ऐसा कर लेते हैं, 9 में से 2, 9 दूनी 18 और 9 में से 2 गए तो 7 बचेंगे। देखो कैसे करेंगे, 6x² minus 9x minus 2x plus का 2, क्योंकि माइनस का 9 बड़ा है प्लस का 2 छोटा है, तो मतलब इसका माइनस करेंगे तो 7 हो जाएंगे, माइनस 3 बराबर 0। ठीक है, अब यहाँ से क्या कॉमन आ जाएगा बताओ। यहाँ से अगर हम कॉमन निकालने की बात करें तो क्या कॉमन ले सकते हैं? देखो यहाँ से हम 3 कॉमन ले सकते हैं, 3x common ले सकते हैं। तो यहाँ क्या बचेगा, यहाँ बचेगा हमारे पास 3 दूनी 6, 2x बचेगा। भाई इसको क्या लिख सकते हैं, 6 को हम लिख सकते हैं 3 × 2, तो 3 बाहर ले लिया हमने, x की पावर 2 है तो 2 भी एक x ले लिया तो एक x बचा अंदर और ये वाला 2 बचा अंदर, है ना, माइनस। अब देखो x तो बाहर आ गया, x तो चला गया, इसको क्या लिख सकते हैं, इसको हम लिख सकते हैं 3 × 3, तो एक 3 बाहर आ जाएगा तो अंदर क्या बचेगा 3। क्लियर है ये बात? प्लस यहां से 1 कॉमन ले लो, ये 2x minus 3 बराबर 0, प्लस 1 कॉमन ले लेंगे, कोई फर्क नहीं पड़ेगा। तो ये कितना हो गया, देखो 2x minus 3 और ये कितना हो गया 3x plus 1 बराबर 0। अब एक बार इसको बराबर 0 के रख दो, एक बार इसको बराबर 0 के रख दो, ठीक है, एक बार इसे बराबर 0 के रख दो। तो देखो रखते हैं तो हमारा क्या होगा, 2x minus 3 is equal to 0, तो 2x is equal to 3 और x is equal to 3/2 ये आ जाएगा। एक बार इसको बराबर 0 के रख दो तो 3x plus 1 बराबर 0, तो 3x is equal to minus का 1, x is equal to minus 1/3। तो हमारे पास जीरोस क्या निकल के आए बेटा, हमारे पास जीरो बच्चे निकल के आए 1/3 माइनस का और 3/2 प्लस का, 1/3 माइनस का 3/2 प्लस का। इसका मतलब ऑप्शन नंबर डी आपका हो गया right answer. Option number D क्या हो गया बच्चे, एकदम राइट आंसर हो गया। पर हमें सिर्फ यही कैलकुलेट नहीं करना है, और हमें क्या कैलकुलेट करना है, हमें रिलेशन को चेक करना है इन दोनों के कोफिशिएंट्स और गुणांकों के, कोफिशिएंट्स और हमारे शून्यांक और गुणांकों का रिलेशन, कोफिशिएंट एंड जीरोस का रिलेशन चेक करना है। तो ये कैसे चेक करते हैं हम, इसके लिए हमारे पास फॉर्मूला होता है। सबसे पहले हम ABC के मान निकालते हैं जैसा कि इक्वेशन में दे रखे होते हैं। तो ABC क्या होते हैं हमारे पास, देखो on comparing the given equation On comparing the given equation with standard equation, standard equation से हमने क्या करेंगे, इसको कंपेयर करेंगे। तो स्टैंडर्ड इक्वेशन क्या है हमारे पास, ax² plus bx plus c। इससे कंपेयर करने पे हमें a और b और c के मान निकलेंगे, है ना। A बराबर क्या निकलेगा, देखो देख के बताओ, यहाँ पे a कितना है 6, b कितना है यहाँ पे, b क्या होता है x के साथ वाला, ध्यान रखना। अब ऐसा मत करना कि b आप 3 लिख दो, 3 नहीं होगा, b क्या होता है कोफिशिएंट ऑफ x होता है, और a क्या होता है कोफिशिएंट ऑफ x square होता है, ठीक है। तो ये क्या हो गया, a बराबर इतना, b बराबर माइनस का 7 और c बराबर हो गया माइनस का 3, माइनस का साइन भी, जो भी साइन होगा वो साथ में लेके आएंगे आप, ठीक है। अब हमें क्या कैलकुलेट करना है, कैलकुलेट करना है रिलेशन। रिलेशन के लिए हम क्या करेंगे, पहले मानेंगे let consider the alpha and beta, let consider alpha and beta, alpha and beta are the zeros of the given equation, of the given equation। हमने मान लिया कि अल्फा बीटा क्या है, हमारी गिवन इक्वेशन के जीरोस हैं, मतलब ये जो जीरोस हैं, एक को हमने मान लिया अल्फा, एक को मान लिया बीटा, है ना, ये मान लेंगे। तो देखो फिर कैसे करेंगे हम इसको, हमें क्या चेक करना होता है, sum of zeros, sum of zeros। Relation के लिए हमें चेक करना होता है sum of zeros and product of zeros, product of zeros। Sum of zeros का मतलब हो गया अल्फा प्लस बीटा और प्रोडक्ट ऑफ जीरोस का मतलब हो गया अल्फा बीटा। ये बराबर होता है किसके, माइनस का बी अपॉन ए के, ये बराबर होता है किसके, सी अपॉन ए के, ठीक है। ये आपके हो गए फॉर्मूले। अब इसी के साथ में आप देखोगे, ठीक है, क्या कि अल्फा और बीटा का मान क्या निकल के आया हमारे पास, 3/2 इंटू माइनस का 1/3, है ना, माइनस का 1/3 बराबर माइनस बी, बी का वैल्यू कितनी आई हमारी, माइनस का 7, कितनी है बी की वैल्यू, बी की वैल्यू हमारी -7, अल्फा मल्टीप्लाई क्यों लगा रहे हैं हम यहाँ पे, हमारा प्लस, तो प्लस की अगर क्या हो जाएगा माइनस 1/2 हो जाएगा, है ना, 1/2 प्लस है यहाँ पे, और ये वैल्यू क्या है माइनस, ये वैल्यू कितनी है माइनस के 1/3 है ना, तो ये प्लस माइनस माइनस हो जाएगा, ये आ गया बराबर माइनस बी, माइनस बी की वैल्यू प्लस यानी प्लस 7 7 अपॉन ए, ए कितना है मेरे पास 6 है, तो 6 7/6 हो गया, ठीक है, ये आ गया। अब देखो नीचे एलसीएम हो गया हमारा 6, 2 से काटेंगे 3 बार, 3 2 से काटेंगे 3 बार, तो क्या आएगा 3 बार कटेगा, 3 का मल्टीप्लाई हो जाएगा, 3 3 9 हो जाएगा, माइनस 3 से कटेगा 2 बार, तो 2 हमारा यहाँ आ जाएगा, 2 का मल्टीप्लाई हो जाएगा तो बराबर ये कितना है 7/6, और यहाँ भी कितना बच गया देखो 7/6, 7/6 7/6 दोनों बराबर आ गए, तो हमारा सम ऑफ जीरोस क्या हो गया, इक्वल प्रूफ हो गया। तो ये रिलेशन हमारा वेरीफाई हो गया, एक रिलेशन। दूसरा रिलेशन हम वेरीफाई कर लेते हैं। देखो अल्फा बीटा की वैल्यू वही 3/2 इंटू माइनस का 1/3, यही आ रहा है ना, माइनस 1/3 3/2। अब देखो यहाँ 3 से 3 कट जाएगा, 3 से 3 ये कट जाएगा, तो क्या आ जाएगा, ये तो रह जाएगा माइनस का 1/2 बराबर सी की वैल्यू कितनी है -3, सी की वैल्यू कितनी है माइनस का 3 अपॉन, और ए की वैल्यू कितनी है 6, 6 है, ठीक है। अब देखो 3 1 जा 3, 3 2 जा 6, कितना हो गया माइनस का 1/2, और ये भी कितना आया माइनस का 1/2। तो इसका मतलब दोनों इक्वल आ गए, दोनों इक्वल आ गए, तो हमारा रिलेशन क्या हो गया, प्रूफ हो गया। रिलेशन कैसा हो गया, प्रूफ हो गया। तो यही हमें वेरीफाई करना था। इसी के साथ आपको मिलेंगे 4 नंबर। कितने नंबर बेटा, 4 नंबर मिलेंगे अगर इतना सॉल्यूशन आप करके आएंगे तो, ठीक है। अगर आपसे सिर्फ जीरोस पूछता है तो हो सकता है 2 नंबर में आ जाए आंसर क्वेश्चन, सिर्फ जीरो, और भी थोड़ा सिंपल हुआ तो 1 नंबर ऑब्जेक्टिव में भी बन के आ जाता है कभी कभी, ठीक है। तो कोई दिक्कत नहीं है, पर हमने हर तरीके से बताएंगे ताकि चाहे आधा आए चाहे पूरा आए, आप पूरा का पूरा क्वेश्चन करके आएंगे, ठीक है। चलो बहुत अच्छा क्वेश्चन था, बहुत अच्छे से समझ में आया, नोट डाउन कर लो और एक बार खुद से भी करके जरूर देखना। Practice will be most important part of the math, ठीक है। चलो फिर।